मुनवर फारुकी ने उड़ाया अपनी ही बहन का मरजाग मुनवर अबश्रेक और आईशा ने की बिग बॉस के घर में चम कर मस्ती वाल सल्मान खान का शो बिग बॉस सीजन 17 की लाइफ पीड में हमें देखने को मिला मुनवर फारुकी सबी घरवालों के लिए पोगे प्रिपेर कर रहे होते हैं यहां मुनवर की खाना बनाने की दूटी है ऐसे में मुनवर का साथ उनकी बहन देती होई नजर आती है मुनवर की बहन कहती है कि पहले तो घर के अंदर बिग बॉस सिर्फ 4 घंटे के लिए ही कंटेस्टेंस भी घरवालों को बेचते थे लेकिन अब तो 24 घंटे के लिए यहीं पर छोड़ दिया है अब वो कभी भी जा सकती है ये बात मुनवर की बहन कहा रही होती है बले इस पर मुनवर फारुकी अपती बहन को चिड़ाते हुए कहते कि हाँ बिग बॉस ने छोड़ दिया लेकिन बिग बॉस को क्या पता था कि तुम लोग कुछ कर नहीं नहीं वाले तुम किसी में जगड़े कर वाले बन अब यहां पर अपनी बहन को बताते हैं कि वह मजाख में यह सारी चीज़े कह रहे हैं मुनवर की बहन उनकी कोकिंग स्किल्स की तारीफ करती है और कह रही होती है कि बिग बॉस के घर में आने से एक चीज़ तो अच्छी होई है कि मुनवर पूरा बनाना सीख चुके है तो यह पर मुनवर कहते हैं कि हाँ आप उन्हे किसी की भी जरूरत नहीं है उन्हें पूरी कोकिंग को जाती है अगर यह लोग नेट भी आएंगे इस घर के बाहर भी अगर उनकी बहन लेट आई तो इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है विल अभिशेक आईशा और आईशा के भाई भी किचन एरिया में आते हैं और मुनवर के साथ मस्ती मजा करते हुए दिखाई देते हैं विल अभिशेग कहता है कि मुनवर जो है वो कभी भी उनका साथ नहीं देता और मुनवर की वज़े से उनने इस घर में सबसे ज़ादा हड़ो ruit है विल अभिशेग कहा रहे होते है कि मुनवर को वो अपनी वाइफ जिता प्यार कर रहे हैं इसके बावजित भी मुनवर उनके लिए स्टाइड नहीं देते हैं अभिशेक ये भी कहते हुए नजर आते हैं कि वो नहीं चाहते हैं कि उनकी मम्मी घर के अंदर आए क्योंकि उनकी मम्मी घर के अंदर आएगी सबी घरवाले इस वक्त उनके खिलाफ हैं ऐसे में उनकी मम् मुनवर के बीच में काफी ज्यादा मजाक मस्ती भी चल रही होती है वह समर्थ का नाम यूज करके मुनवर अभिशेक को चिड़ाते हुए नजर आते हैं कि उनके और समर्थ के बीच में अब दोस्ती हो चुकी है सब को टॉकिंग टर्म्स में आ चुका है इसलिए वह अब हम उमें दिखाई देता है कि उसे कितना बुरे लग रहा है और उसे कितना गुस्सा आ रहा है तो आपका आईशा अभिशेक और मुनवर फारुकी में बिचल रही है इस मजाक मस्ती पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंस में जरूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे च